यह व्रत पूजा से माता महालक्ष्मी प्रसन्न होती है तथा सुख शांति एवं धन संपत्ति प्राप्त होती है। यह व्रत करने से स्त्रियां तथा पुरुष दोनों ही मन से आनंदमय होने चाहिए। इस व्रत को शुरू करने के लिए किसी भी महीने के प्रथम गुरुवार से आप इस व्रत को शुरू कर सकते हैं, लेकिन मार्गशीर्ष महीने के पहले गुरुवार के दिन अगर आपने यह व्रत शुरू किया तो यह आपके लिए अत्यंत शुभ हो सकता है। शेष गुरुवार के दिन आठ सुहागन या कुंवारी कन्याओं को आमंत्रित करें। उन्हें सम्मान के साथ पीठा या आसन पर बिठाकर माता महालक्ष्मी का स्वरूप समझकर हल्दी कुमकुम लगाए। पूजा की संपत्ति पर फल प्रसाद वितरण करें तथा इस कथा का एक व्रत उन्हें दे और नमस्कार करें। केवल नारी ही नहीं अपितु तो पुरुष भी यह पूजा कर सकते हैं। वे सुहागन या कुमारियों को आमंत्रित कर उन्हें हाथ में हल्दी कुमकुम प्रदान करें तथा व्रत की कथा का एक व्रत उन्हें दे और प्रणाम करें। पुरुषों को भी इस व्रत को पढ़ना चाहिए। जिस दिन व्रत हो उस दिन उपवास करे, दूध फल आहार खाए, खाली पेट न रहे। रात को भोजन से पहले देवी को भोग लगाए एवं परिवार के साथ भोजन करे। पद्म पुराण में यह व्रत बताया गया है। इस पूजा को पत्नी और पति मिलकर कर सकते हैं। अगर किसी कारण में पूजा में बाधा आए तो औरों से पूजा करवा लेनी चाहिए, पर खुद उपवास अवश्य करें। उस गुरुवार को अपने व्रत की गिनती में बिल्कुल भी ना ले। अगर किसी दूसरी पूजा का उपवास गुरुवार को आए तो भी यह पूजा की जा सकती है। दिन और रात में भी पूजा की जा सकती है। दिन में उपवास करें तथा रात में पूजा के बाद भोजन कर लें। इस व्रत की कथा सुनने के लिए अपने आसपास के पड़ोसी लोगों को, रिश्तेदारों को तथा घर के सभी लोगों को बुलाए और एक साथ सभी शांतिमय वातावरण में इस कथा को सुने। अगहन मार्गशीर्ष के पहले गुरुवार का व्रत कथा शुरू कीजिए। अंतिम गुरुवार को उपासना समापन करें। अगर माह में पांच गुरुवार आए तो पांचों गुरुवार का व्रत रखिए। जिस दिन अमावस्या पूर्णिमा है उस दिन भी आपको व्रत रखना चाहिए। दोस्तों, ये कुछ नियम थे जो मार्गशीर्ष महीना माता महालक्ष्मी पूजा विधि के थे। हमने आपको नियम बता दिए, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को एक लाइक अवश्य करें।